इस लड़के ने संसनी मचा दी पचास घंटे में 300 किलोमीटर का सफर कौन है लड़का क्यों दोड रहा है यूँ क्यों 50 घंटे में 300 किलोमीटर तक भाग रहा है बस भाग रहा है राइस्थान के सीकर का एक यूवक क्यों सोशल मीडिया पर चाया हुआ है क्यों आखिरकार इसके जुनून को देख लोग इसे सलाम कर रही है तो चलिए अब जान लीजिए कि युवक है कौन नाम है सुरेश, उम्र है 24 और यह क्यों भाग रहा है अब वो भी जान लीजिए क्योंकि ये चाहता है कि इंडियन आर्मी में भरती शुरू हो दरसल ये युवक भारते सेना में शामिल होने के लिए राजिस्थान के सीकर से दिल्ली में एक प्रदर्शन में शामिल होने के लिए 50 घंटों में 350 किलो मीटर दोड़ कर पहुँचा उसका एक जजबा देखकर हर कोई उसे सलाम कर रहा है सुरेश का कहना है कि भारते सेना में शामिल होने के लिए मेरे अंदर जुनून है तो सालों में भरती नहीं हो रही नागवर सीकर जुन-जुन के युवाओं की उम्र निकल रही है मैं दोड़ कर दिल्ली में युवाओं का जोज बढ़ानी के लिए आया हूँ याद होगा आपको हाल ही में एक ऐसा ही वीडियो वारल हुआ था जब सीना में भरती होने के लिए उत्राखन के युवाओं के मजबूत होसले और मुश्किलों को दर्शाता वीडियो सामने आये था जो कि सोशल मीडिया पर भयंकर वारल हुआ था वीडियो में निस साल का लड़का देर रात नुएड़ा की सड़क पर बिना किसी परभा किये दोड़ता चला जा रहा था गाउ से दूर शहर में तमाम मुश्किलों के बीच भी लड़का चोहरे पर हसी लिए सड़क पर दोड़ती प्रदीप महरा ने खुब सुरक्या बठोरी पसीने से लटपाद कहीं चोहरे पर सिकन नहीं थी और अब सुरेश का जजबा वाकी हमारे देश में ऐसे वीर सपूत है जिसके जजबे को पूरा देश सलाम करता है